वही सोग प्राव जगर एक बार की बात है एक बार तथागत भगवान को इतना बुद्ध के पास एक विक्ति गये, वो काफी परेशान थे, वो बार बार कह रहा था कि भगवन, मैं काफी परेशान हूँ, मैं काफी दुखी हूँ मेरी परेशानी का कुछ हल बताईए, कुछ मार्ग बताईए वो बार बार तथागत भगवान का उत्म गुद्ध से पूछ रहा था तथागत भगवान गुद्ध उससे कहते हैं ऐसा कीजिए आप एक मुठी नमक ले लो और उसे एक ग्लास पानी में डाल दो अब उसको घूलने के बाद तथागत कहते हैं कि इसके इसे पीओ और इसका टेस्ट बता तो वो जैसे ही मुँँ में पानी लेता है तो वैसे ही थूपते हुए बोड़ता है यहां तो बहुत खा रहा है तथागत भगवान का उत्म गुद्ध है हसते हैं और बोल रहे हैं कि ऐसा करो फिर से एक मुठी नमक पानी ले लो नमक ले लो और इसे लेकर मेरे पीछे पीछे आओ दोनों साथ चल रहे थे एक बड़ी सी जील के पास आकर रुख गये जील तथागत भगवान का उत्म गुद्ध है ने कहा कि अब इस जील में अपने मुठी का नमक दाल दो और फिर कहा कि यहां का पानी अब पी कर देखो तथागर भगवान को उतन बुद्धर जब ऐसा कहते हैं तो वो गुरुहस्त वैसे ही करता है और वैसा करने के बाद तथागर भगवान को उतन बुद्धर से पूछते हैं इस पानी का पेस्ट कैसे है स्वार्थ कैसे है वो गुरुहस्त कहता है ये पानी तो काफी मिठा है तो तथागत भगवान को उसको समझाते हैं उसके पास बैठका उसका हाथ थांते कि देखो हमारे जीवन में जो भी दुख होता है वो इस नमक की मातरा के जैसे होता है वो ना तो कम हो सकता है ना तो जादा हो सकता है लेकिन उसका स्वात हम लोग किस तरीके से चकते ये हमारे उपए जब भी आपके जीवन में दुख आये तो दुख आने के बाद में गिलास के जैसे एक छोटा सा पात्र बन करना रखो तो जब भी आपके जीवन में दुख आये तो एक जील के जैसे विशाल बन जाओ विशाल बन जाओ ताकि ये दुख आपके जीवन से चुट्टियों के समान निकल जाएगा साथ, साथ, साथ